अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे, बहुत अच्छे होंगे एंड बहुत फिट होंगे। एंड लाइफ में कुछ तो ऐसा काम कर रहे होंगे ना जिससे पेरेंट्स का नाम हो जाए। आखिर this is the most important thing you know life में आपको ज़िंदगी देने वालों का अगर आपने नाम नहीं किया, आपने कुछ काम नहीं किया, आपने ऐसा मतलब उनको प्राउड नहीं फील कराया तो यू ये आपकी ज़िंदगी तो है, कुछ काम की ही नहीं, आपने कुछ करा ही नहीं। तो आज बहुत ही छोटा सा टॉपिक आप सभी को समझाने चाह रही हूँ। शायद में भी आप ये समझोगे ना तो आपको ऐसा लगेगा हमारी ज़िंदगी अच्छी है। अल्लाह सुबहान व तआला ने बहुत अच्छी ज़िंदगी दी है। रमज़ान की बरकत से तुम्हें सारी नेमतें अता की। रमज़ान की बरकत से तुम्हें दीन के रास्ते पर चलाने की बहुत कोशिश की अल्लाह सुबहान व तआला ने। You know Ramzan इसलिए भी आता है कि आप आप समझो कि इस्लाम क्या है। रमज़ान इसलिए भी आता है कि हमें रियलाइज़ हो कि हमारा इस्लाम क्या है। ये बात बहुत ज़रूरी है कि हमारा दिल दिल ईमान और इस्लाम की तरफ ऐसे ऐसे हो जैसे कि हम अल्लाह सुबहान व तआला के बहुत करीब हो। You know मुसीबतें किन पर आती है? You know बहुत से लोगों सोचते हैं ना मेरी मुझे बहुत तकलीफ़ है, मुझे बहुत प्रॉब्लम्स है। हमेशा मुसीबतें अल्लाह उन बंदों को देना चाहते हैं जिनसे दीन इस्लाम का काम लेना चाहते हैं कि ये मेरी तरफ आएगा, ये मुझसे मांगेगा, ये मेरे सामने झुकेगा। अल्लाह सुबहान व तआला चाहते कि तुम मांगो। मांगने से सब कुछ मिलेगा, न मांगने से कुछ भी नहीं मिलेगा। मांगने वाले अल्लाह सुबहान व तआला को बेहद पसंद है। You know कि मैंने कहीं सुना था बयान में कि आ, जो सबसे गंदी चीज़ होती है हमको हम उसको सबसे ज़्यादा साफ़ करते हैं, है ना? तो अल्लाह सुबहान तआला के हम सबसे गंदे बंदे हैं। अल्लाह बस हमें मुआफ़ कर दे, हमें साफ़ कर दे गुनाहों से। सब्र और शुक्र की क्या बात है पता है? सब्र और शुक्र की आज मैं बात करने जा रही हूँ आप सभी के सामने। सब्र और शुक्र, इसमें से सबसे ऊंचा कौन है पता है? शुक्र है। शुक्र करना कि या अल्लाह तूने ये दिया, तेरा शुक, शुक्र कि तूने आज खिलाया। मैं मैं और मेरे फादर हमेशा जब खाना खा के उठते they were like we are like कि अल्हम्दुलिल्लाह या अल्लाह आज तूने खिलाया, अल्हम्दुलिल्लाह। This is this is the way we are मतलब हमको ऐसा होता है तो हमको ये होना चाहिए। बहुत से लोग हैं जो अपनी ज़िंदगी से परेशान हैं, बहुत से लोग हैं जो मतलब सह रहे हैं। मैं मानती हूँ बहुत सी ऐसी तकलीफ़ें होंगी जिससे आपको ऐसा लग रहा होगा कि मतलब ये तकलीफ़ें बहुत ज़्यादा है। बट मैं एक बात बताऊँ, एक बात बताऊँ, सिर्फ वुज़ू करके जानमाज पर दुआ मांग कर देखना, ऐसा लगेगा अल्लाह सुबहान तआला इतने करीब है, ऐसा लगेगा अल्लाह सुन रहे हैं। You know जब अल्लाह सुनते हैं ना, जब अल्लाह को तुम अपना दुखड़ा सुनाते हो और फिर अल्लाह सुनते हैं ना, उसके बाद जो रिजल्ट आता है ना, उसका तुम सोच भी नहीं सकते।
एक बात हमेशा याद रखना कि आपको ज़िंदगी देने वाली जात अल्लाह की है। जब उसने कुछ सोचा होगा तभी आपको कुछ ऐसी प्रॉब्लम में डाला है तो उसमें से निकलोगे, लेकिन कब? जब आप भी अल्लाह के करीब जाओगे, जब आप माफ़ी मांगोगे। This is the way you are talking कि या अल्लाह मतलब मेरी मेरी ज़िंदगी में तकलीफ़ है, मेरी ज़िंदगी में प्रॉब्लम है, मेरी ज़िंदगी में सब कुछ है। नहीं, मैं मर जाता हूँ, मरने से कुछ नहीं होगा, मरने से कुछ नहीं होगा। मरने से क्या होगा? हराम मौत मरोगे। दूसरी बात कि जो आपके पीछे उनको दुख रह जाएगा। एक इंसान जब मरता है ना तो वो तो मर जाता है, लेकिन उसके पीछे जो अपने होते हैं ना, उसको जो तकलीफ गम होते हैं ना, वो कोई नहीं समझ सकता। द वे हैवी हार्ट लेके चलना पड़ता है, मेरा अपना मेरे साथ नहीं। और अम्मी, जब अम्मी अब्बा इतनी बड़ी हस्ती ना हो सामने वाले की ज़िंदगी में, तो बहुत हैवी फील होता है। I just want से कि ये जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं, मैं बहुत रिक्वेस्ट कर रही हूँ आप सभी से कि हमेशा याद रखिए, सब्र की ये तासीर है कि आप सब्र कर रहे हो ना, that means ये नहीं है कि आप लोग, मतलब देखो हमारा क्या होता है, हमारा दिल बहुत नरम होता है, हम लोगों के साथ शेयर करते हैं कि मेरा ये हो गया वो हो गया, बट don't do, आप किसी से शेयर मत करो। अल्लाह सुबहान तआला के सामने रो कर शेयर करो, मेरे साथ ये है वो है, या अल्लाह ये हल कर दे मौला, अल्लाह ही हल करेंगे। मैं बहुत से लोगों को देखती हूँ जो अपनी ज़िंदगी में हार चुके हैं, जिनके पास कोई रास्ता नहीं है, जो बस ये सोचते हैं कि मैं क्या करूँ, मैं मर जाऊँ, मैं क्या करूँ। नहीं, रास्ता ये नहीं है। रास्ता ये है कि आप रोज़ अल्लाह के इतने करीब जाओ कि अल्लाह आपको बेहद पसंद कर ले। अल्लाह तो सबको पसंद करते हैं, बट अल्लाह आपको इतना पसंद कर ले कि अल्लाह इस्लाम का काम आपसे बहुत लिलवाए। ये बात है, you know, कभी बैठना, कभी कोई तिलावत सुनना, कभी अल्लाह सुबहान व तआला के 99 नेम्स सुनना। ज़िंदगी में कभी भी गड़बड़ हो जाए ना, ज़िंदगी की गाड़ी गड़बड़ लगे ना, तब इस्लाम के रास्ते पर निकलने की कोशिश करना। मैं गारंटी देती हूँ कि तुम्हें दुनिया की ज़िंदगी ज़ीरो लगेगी, तुम्हें अल्लाह सुबहान व तआला का रास्ता इतना मजबूत लगेगा ना कि ये ज़िंदगी ज़ीरो लगेगी। वैसे भी दुनिया की ज़िंदगी तो पचास सिक्सटी साल है। One of my best friend जो हमेशा कहते हैं कि दुनिया की ज़िंदगी बहुत कम है, तो ये क्या पाया क्या खोया क्या कमाया, ये दुनिया में रह जाएगा। मरने के बाद हम कुछ साथ लेके नहीं जाते।
जब कभी भी हो ना ऐसा कि या अल्लाह तूने मेरे को बहुत तकलीफ़ दी, ऐसा मुंह में से निकल जाता है, तभी ना दूसरों की तकलीफ़ देखना, बाहर निकल के देखना, आपको क्या पता चलेगा कि आपसे भी कहीं ज़्यादा ऐसे लोग हैं जो बहुत तकलीफ़ में हैं। रिमेंबर वन थिंग, शुक्र सब्र करना चाहिए। सब्र करने वालों के साथ तो अल्लाह है और शुक्र करने वालों को अल्लाह बहुत देता है। तो जो हालत में हो, जैसी हालत में हो, शुक्र करना ना भूलिए, बहुत इम्पॉर्टेंट है। आखिर आप शुक्र करोगे तो आपको सब्र का अजर भी मिलेगा। शुक्र करोगे जो है उसमें तो अल्लाह बहुत देंगे इंशाअल्लाह। रिमेंबर वन थिंग, और हमेशा याद रखना, अल्लाह सुब्हानहू व तआला is always with you. Remember one thing, हमेशा ये बात याद रखना कि जिस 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 रब ने तुम्हें दुनिया में भेजा है, ये ज़िंदगी तुम्हारी बिल्कुल नहीं है। तो तुम होते कौन हो अपनी ज़िंदगी को ख़त्म करने वाले? You have to live for your, मतलब हमारी फैमिली के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ज़िंदगी दी है, तो हमें हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला के ने ज़िंदगी दी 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 है, जब तक तो जीना ही है। ये बात है। हम अपनी ज़िंदगी पे कोई वो नहीं होते कि ये मेरी ज़िंदगी नहीं, ये अपनी ज़िंदगी तो बिल्कुल नहीं है। तो बस ये सोच के चले गए, सब्र शुक्र करे। शुक्र करोगे, शुक्राना अल्लाह, या अल्लाह तेरा शुक्र है आज तूने ये दिया, या अल्लाह कोई बात नहीं कल वो नहीं दिया तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो शुक्र करने से हमेशा चीज़ों में बढ़ावा देखा गया है, मैंने तो देखा है। तो हमेशा याद रखें कि शुक्र करो ताकि आगे की जो जर्नी है उसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपको बहुत दे। एंड सब्र करने वालों के साथ तो वैसे भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। ये बात हमेशा याद रखना कि अगर आप पे तकलीफ़ आई है ना तो खुश होइए। अल्लाह चाहते हैं कि मैंने उसको तकलीफ़ दी तो वो मुझसे मांगेगा, मेरे पास आएगा, नमाज पढ़ेगा, हमेशा अच्छे काम करेगा, किसी का दिल नहीं दुखाएगा। ये बात है। बस सब्र शुक्र करो, बाकी की ज़िंदगी बहुत आसान है। अल्लाह हम सबको तौफीक दे एंड हमें, मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। एंड अल्लाह आपको बहुत हिम्मत दे सबको जो भी तकलीफ़ों में है। मैं बहुत दुआएं करती हूँ, अल्लाह सबको, सबके रास्ते आसान हो जाए, आमीन। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।